Good evening everybody. आज हम करेंगे इंटेस्टाइन इन वर्टिब्रेट्स, यानी कि comparative account of intestine in vertebrates. Intestine जो है, इफ यू सी स्टमक और you can say anus या रेक्टम रदर या क्लोएका के बीच का हिस्सा होता है। इसके बीच में स्टमक और रेक्टम के बीच में एक लॉन्गिट्यूडनल स्पाइरली कॉइल ट्यूब होती है जिसे हम कहते हैं इंटेस्टाइन। ठीक है, ये जो है सिंपल स्ट्रेट यूनिफॉर्म डायमीटर की एक ट्यूब भी हो सकती है इन लोअर वर्टिब्रेट्स में, और हायर एनिमल्स में ये एक हाईली कॉइल्ड स्ट्रक्चर भी हो सकती है। ठीक है, इंटेस्टाइन में जो फाइनल डाइजेशन है, क्योंकि यहाँ पर क्या होता है कि secretion of liver, secretion of pancreas, secretion of intestinal glands. Intestinal glands क्या सिक्रीट करती है? इंटेस्टिनल ग्लैंड्स जो है वो डाइजेस्टिव जूसेस सिक्रीट करती है, पैनक्रियाज पैनक्रियाटिक जूसेस सिक्रीट करती है, लिवर जो है बाइल सिक्रीट करता है। That way if you see these various digestive juices they mix up with the food material and carry out final digestion, and after digestion absorption occur. ठीक है, अब इसके लिए क्या है कि intestine has been, this particular structure has been modified in a such a way that ये दोनों फंक्शन कौन-कौन से, डाइजेशन और absorption, uh, these two main functions they could be carried out efficiently. और एफिशिएंटली कैरी आउट करने के लिए इंटेस्टाइन जो है it has been modified with certain peculiar characteristics. वो कैरेक्टरिस्टिक क्या क्या है? First of all if you see intestine is elongated, लंबी होती है या you can say coiled होती है। ठीक है, कॉइल्ड इसलिए होती है ताकि विद इन द बॉडी जो है वो एडजस्ट हो जाए विद इन द सेम बॉडी। ठीक है, दूसरा कैरेक्टरिस्टिक ये है कि इंटेस्टाइन की जो अंदर वाली वॉल है ना वो फोल्डेड है। जैसे अगर मैं सेक्शन लूँ तो ये जो अंदर वाली वॉल है वो इस तरह से, यूजुअली क्या होता है ऐसा होना ही चाहिए, बट ऐसा नहीं है। अंदर वाली जो वॉल है ये जो इस तरह से फोल्ड्स है, इतने इतने ज़्यादा फोल्ड्स है कि अंदर की जो ल्यूमेन है वो बहुत ही कम रह जाती है। ठीक है, तो फोल्डेड इसलिए है ताकि एब्जॉर्प्टिव एरिया या surface area for absorption can be increased. Third जो है कैरेक्टरिस्टिक इंटेस्टाइन में वो है कि जैसे ये फोल्ड है, अगर मैं ये एक फोल्ड दिखाती हूँ, इस फोल्ड के ऊपर भी इस तरह से टाइनी प्रोजेक्शंस हैं जिसको हम कहते हैं विलाई। ठीक है, तो उसके सरफेस पे there are large number of tiny projections जिनको विलाई, विलाई का अगेन जो है फंक्शन क्या है, to increase the area, uh, surface area for the absorption of the food material. तीस चौथा कैरेक्टरिस्टिक ये क्या है कि इंटेस्टाइन के अंदर there is a structure called spiral valve. जो इंटेस्टाइनल अंदर की जो म्यूकोजल लाइनिंग होती है ना, वो म्यूकोजल लाइनिंग इस तरह से स्पाइरल वाल्व बनाती है। मैं आपको दिखाऊँगी, ये देखो, ये दिखा आपको वाल्व लाइक स्ट्रक्चर है, इसको स्पाइरल वाल्व भी बोलते हैं या स्क्रॉल वाल्व भी बोलते हैं, ठीक है। अब आप देखो कि स्क्रॉल वाल्व, इससे क्या होता है कि अगेन एक तो फूड बहुत लंबे समय तक इंटेस्टाइन में रहता है, तब तक उसका पूरा एब्जॉर्प्शन ना हो जाए। दूसरा अगर आप देखो सरफेस एरिया जो है बढ़ जाता है इंटेस्टाइन का, ठीक है। Next characteristic if you if you see that intestine possesses is जो इसका डायमीटर है इट कैन बी इंक्रीज्ड। तुम्हें पता है कि मैंने फर्स्ट क्लास में बताया था कि जो एलिमेंट्री कैनाल की वॉल में लॉन्गिट्यूडनल मसल्स और सर्कुलर मसल्स होती हैं, उन मसल्स की मदद से जो डायमीटर वो इंटेस्टाइन का इंक्रीज भी हो सकता है और डिक्रीज भी हो सकता है। लास्ट वन इज, अगर आप देखो, मैं आपको आगे भी दिखाऊँगी कि इंटेस्टाइन में एक ब्लाइंड आउटग्रोथ है जिसको हम कहते हैं सीका या सीकम, सीकम सिंगुलर होते हैं। और ये अगेन ये भी एक तरह से एक एडेप्टेशन है या you can say एक मॉडिफिकेशन है to increase the area of the intestine, right. Okay, दूसरा इंटेस्टाइन के बारे में एक, एक दो चीज़ें और मैं I would like to add कि अगर आप देखा जाए तो इंटेस्टाइन जो है फूड को एंटीरियर रीजन से ले से लेकर पोस्टीरियर रीजन तक मूव करती है, राइट। तो ये जो मूवमेंट है फूड का from anterior to posterior region that is carried out by certain movements. और ये मूवमेंट्स क्यों है? क्योंकि इंटेस्टाइन की वॉल में लॉन्गिट्यूडनल मसल्स हैं एंड सर्कुलर मसल्स हैं। देखो ये लॉन्गिट्यूडनल मसल्स जब कॉन्ट्रैक्ट करेंगी तो ये जब कॉन्ट्रैक्ट करेंगी तो क्या होगा कि शॉर्टन हो जाएगा, ये जो जो यू कैन से लेंथ है वो शॉर्टन हो जाएगी। और जब सर्कुलर मसल्स कॉन्ट्रैक्ट करेंगी तो क्या होगा, अब आप देखो सर्कुलर मसल्स ऐसे प्रेजेंट होती हैं, अगर आप ये ट्यूब है उसमें इस तरह से सर्कुलर मसल्स प्रेजेंट है, जब ये कॉन्ट्रैक्ट करेंगी तो जो लेंथ है वो इंक्रीज हो जाएगी एलिमेंट्री कैनाल की, ठीक है। तो ये जो if you see there are certain there are certain movements in the intestine due to the presence of these two uh, muscles. First movement is peristaltic movement.
पेरिस्टाल्टिक मूवमेंट कैसे होता है? पेरिस्टाल्टिक मूवमेंट जो है लॉन्गिट्यूडनल मसल्स के कॉन्ट्रैक्ट होने से होता है। जैसे ये मसल्स कॉन्ट्रैक्ट करती है, वो जो लेंथ है उसकी शॉर्टन हो जाती है। इससे क्या होता है कि जो एलिमेंट्री कनाल के अंदर जो भी कोई चीज़ होता है, पार्शियली डाइजेस्टेड फूड होता है जैसे, वो जो है it moves forward because of the shortening of the intestine, और this movement is known as peristaltic movement. यानी कि जो वेव ऑफ कॉन्ट्रैक्शन है दैट फॉलोज द ऑब्जेक्ट। दूसरा मूवमेंट जो है वो है सेगमेंटिंग मूवमेंट। सेगमेंटिंग मूवमेंट क्या होता है कि जैसे अब आप सोचो कि ये एलिमेंट्री कैनाल है और ये इसके जो सर्कुलर मसल्स जो है वो कॉन्ट्रैक्ट कर रही है, सपोज एक, एक जगह यहाँ कॉन्ट्रैक्ट कर रही है, एक जगह यहाँ, तो क्या होता है कि ये एलिमेंट्री कैनाल जो इस तरह से सेगमेंट्स में डिवाइड हो जाएगी। कैन यू सी? उसके बाद सपोज यहाँ वाली मसल्स कॉन्ट्रैक्ट करती है, तो अब क्या है, एलिमेंट्री कैनाल जो इस तरह से सेगमेंट्स में डिवाइड हो जाएगी। ठीक है, यानी कि सेगमेंट्स जो है रेगुलरली अपीयर और डिसअपियर होते हैं because of the contraction of the circular muscles. उससे क्या होता है, फूड जो पार्शियली डाइजेस्टेड फूड होता है ना, वो एक बार तो यहाँ मूव कर रहा है, फिर यहाँ मूव करता है, इस तरह से वो move to and fro move करता रहता है। उससे क्या होता है कि फूड की चर्निंग होती है, ठीक है, और चर्निंग के साथ साथ if you see the food is thoroughly mixed up with the digestive juices, यानी कि हर एक पार्टिकल तक जो है डाइजेस्टिव जूस जो है वो पहुँच जाता है। ठीक है, अब third movement, there is third type of movement which is present in intestine, उसको कहते हैं पेंडुलर मूवमेंट। पेंडुलर मूवमेंट क्या होता है? पेंडुलर मूवमेंट में लॉन्गिट्यूडनल मसल्स और सर्कुलर मसल्स इन्वॉल्व नहीं होती। जैसे क्या होता है कि सपोज ये इंटेस्टाइन है, ठीक है, इंटेस्टाइन का ये जो लूप इधर बना हुआ है ना, ये लूप फिर इधर बन जाएगा, और ये जो इधर बना हुआ है ये लूप इधर बन जाएगा, यानी कि जो लूप जो है वो अपनी पोजीशन जो है चेंज करते रहते हैं, और इस तरह के मूवमेंट को कहते हैं पेंडुलर मूवमेंट। और पेंडुलर मूवमेंट से अगेन क्या होते हैं, मिक्सिंग ऑफ फूड होती है एंड चर्निंग ऑफ फूड होती है। तो ये तीन तरह के मूवमेंट ऐसे हैं जो कि डाइजेस्टिव जूसेस को थॉरोली मिक्स करने में हेल्प करते हैं और if you see churning of food को कैरी आउट करते हैं। Another characteristic if you see, जो इंटेस्टाइन की लेंथ है वो डिपेंड करती है ऑन द फूड हैबिट्स। जैसे जो हर्बीवोरस हैं, हर्बीवोरस में if you see the alimentary canal is long and coiled, जबकि जो कार्निवोर्स एनिमल हैं या कार्निवोरस हैं उनकी जो एलिमेंट्री कैनाल है वो कंपैरेटिवली, मैं ये नहीं कहती short, but as compare to herbivores वो थोड़ी सी शॉर्टेंड होती है।
ठीक है। Now again this intestine is also divided into two parts. जैसे जो एंटीरियर पार्ट है इंटेस्टाइन का, जो कि लॉन्ग है और you can say narrow है, उस पार्ट को हम कहते हैं स्मॉल इंटेस्टाइन। यानी कि जो इंटेस्टाइन है that is divided into small intestine. जो पोस्टीरियर पार्ट है इंटेस्टाइन का, यानी कि पीछे वाला पार्ट है, जो कि, अ, you know broad part है या you can say wider part है, ठीक है, और शॉर्टर पार्ट है, you can say anterior part जो है वो लॉन्ग है, अ, नैरो है, और पोस्टीरियर पार्ट जो है वो ब्रॉड है और शॉर्टर है, उसको हम कहते हैं लॉन्ग इंटेस्टाइन। ठीक है, so intestine is again divided into two parts, small and long intestine. ठीक है, now we come, uh, come to comparative account. सबसे पहले हम देखते हैं साइक्लोस्टोम का। साइक्लोस्टोम में आप देखो, साइक्लोस्टोम, पेट्रोमाइजॉन, मिक्सिन वगैरह आते हैं। इसमें आप देखो एलिमेंट्री कैनाल जो स्ट्रेट एक यूनिफॉर्म डायमीटर की, कोई कहीं पर कोई चेंज ही नहीं दिख रहा। ठीक है, तो जो है बाहर से कोई डिमार्केशन है नहीं, एंड में लास्ट में जो है एक, अ, you know depression है जिसको हम कहते हैं cloaca. Cloaca is a pouch like structure जहाँ पर एलिमेंट्री कैनाल ओपन होती है, यू-, अ, रिप्रोडक्टिव सिस्टम ओपन होता है, यूरिनरी सिस्टम ओपन होता है, that cloaca is there. ठीक है, बट अगर हम if you, uh, if we cut open the posterior part of alimentary canal, तो वहाँ पर एक फोल्डेड स्ट्रक्चर होता है, कॉइल्ड फोल्डेड स्ट्रक्चर, जिसको कहते हैं टिफ्लोसोल। यानी कि इंटेस्टाइन वैसे तो बहुत ही नैरो रीजन है, पर इंटेस्टाइन का surface area for absorption and digestion बढ़ाने के लिए there is a spirally coiled structure known as typhlosole in cyclostomes. ठीक है, नेक्स्ट कम्स फिशेस। फिशेस में आप देखो, देखो ये आप ये देखो फिशेस में ये पूरा स्टमक है और ये जो है इंटेस्टाइन है। तो आप देखोगे कि स्टमक और इंटेस्टाइन की लेंथ में कोई ज़्यादा डिफरेंस है नहीं। कई बार तो कार्टिलेजिनस, ये डॉग फिशेस कार्टिलेजिनस फिश, कई बार तो इवन जो है इंटेस्टाइन की लेंथ जो है स्टमक की लेंथ से भी कम होती है। बट यहाँ पर आप देखो एक स्ट्रक्चर नज़र आ रहा है ना, this structure is known as scroll valve. मैंने तुम्हें तो पहले ही बता चुकी हूँ स्क्रॉल वेल्व होता है क्या है, ये यहाँ पर प्रेजेंट होता है ता-, ताकि इंटेस्टाइन अपना फंक्शन जो है एफिशिएंटली कैरी आउट कर सके, प्रॉपर डाइजेशन हो जाए, ठीक है ना, एंड प्रॉपर एब्जॉर्प्शन हो जाए। इसके अलावा आप देखो there is a structure known as rectal gland, और ये रेक्टल ग्लैंड जो है लार्ज इंटेस्टाइन और स्मॉल इंटेस्टाइन के जंक्शन में प्रेजेंट है। देखो ये, ये लार्ज इंटेस्टाइन है और ये स्मॉल इंटेस्टाइन, इनके जंक्शन पर प्रेजेंट है, और ये क्या रिलीज करती है, ये सोडियम क्लोराइड रिलीज करती है एलिमेंट्री कैनाल में। ठीक है, तो जो स्पाइरल वैल्व जो है, आ, जो मतलब basically if you see spiral valve जो है कार्टिलेजिनस फिश यानी कि कॉन्ड्रिक्थाइज में प्रेजेंट होती है। बट कई ऑस्ट्रिक्थाइज फिशेस भी ऐसी होती हैं जिनमें स्पाइरल वैल्व प्रेजेंट होती है, जैसे कि डिप्नोई है या काइमेरा है, लेटिमेरिया है, अमिया है एक्सेट्रा। ये फिशेज ऐसी हैं जिनमें कि स्क्रॉल वैल्व जो है इज़ प्रेजेंट, ठीक है। और स्मॉल इंटेस्टाइन और लार्ज इंटेस्टाइन के बीच में भी, जैसे एक तो रेक्टल ग्लैंड है और उसके बीच में भी एक सर्कुलर वैल्व भी प्रेजेंट होती है फिशेज में। सर्कुलर वैल्व इज प्रेजेंट कहाँ? At the junction of small intestine and large intestine. After that if you see, हम फिशेज के बाद आते हैं एम्फीबिया में, ये ठीक है। एम्फीबिया में इफ यू सी इसकी एम्फीबिया अगर हम देखें तो ये एक तो टैडपोल लार्वा और अडल्ट फ्रॉग की हम बात करते हैं। एक एग्जांपल तो मैं सिर्फ मैं ये बताना चाहती हूँ उससे पहले, टैडपोल लार्वा क्या है, हर्बीवोरस है, तो इसकी जो इंटेस्टाइन है वो long and coiled. Adult frog frog जो है कार्निवोरस है, तो कंपैरेटिवली जो है वो कम कॉइल्ड है एज कंपेयर टू टैडपोल, ठीक। तुम्हें पता है कि जो एम क्लास एम्फीबिया है वो again it is divided into various sub order. पहला ऑर्डर है ऑर्डर एपोडा, जिसमें सेकिलियंस वगैरह आते हैं, और इनमें जो इंटेस्टाइन है वो इतनी ज़्यादा वेल डेवलप्ड नहीं है, इतनी ज़्यादा डिफ्रेंशिएटेड नहीं है, थोड़ी बहुत कॉइल्ड है पर इतनी ज़्यादा डिफ्रेंशिएटेड नहीं है। दूसरा है order if you sub order that is Urodela. Urodela में क्या आता है, सेलेमेंडर्स वगैरह आते हैं या नेक्ट्यूरस आते हैं। इनमें जो है इफ़ यू सी कि जो स्मॉल इंटेस्टाइन है वो जो है नॉट स्मॉल, जो इंटेस्टाइन जो है वो डिफ्रेंशिएटेड है स्मॉल इंटेस्टाइन में और लार्ज इंटेस्टाइन में, इसमें डिफ्रेंसिएशन है। एपोडा में कोई डिफ्रेंसिएशन है, इसमें differentiation. Next comes Anura, sub class Anura, जिसमें कि फ्रॉग और टोड वगैरह आते हैं। इसमें अगर आप देखोगे ना तो ये देखो, ये देखो जो स्मॉल इंटेस्टाइन का जो पार्ट स्टमक के इमीडिएटली बाद आता है उसको हम कहते हैं डिओडिनम, ठीक है। डिओडिनम के बाद there is a highly coiled structure जिसको हम कहते हैं इलियम, ठीक है। इलियम और कोलोन के बीच में there is a valve known as ileocolic valve.
ठीक है। और अब आप देखो कि नीचे जो है इफ़ यू सी, जो लार्ज इंटेस्टाइन रेक्टम जो है किसमें ओपन हो रहा है, क्लोएका में ओपन हो रहा है, और क्लोएका में जो है यूरिनरी ब्लैडर भी ओपन हो रहा है, ठीक है। अनदर कैरेक्टरिस्टिक फीचर जो कि एम्फीबियंस में प्रेजेंट है वो ये है कि एक, अ, इसकी एम्फीबियन की इंटेस्टाइन में सर्कुलर फोल्ड्स होते हैं जिनको कहते हैं वैल्व्यूली कॉनिवेंटिस। वैल्व्यूली कॉनिवेंटिस। और वैल्व्यूली कॉनिवेंटिस ऐसे है जैसे कि अब आप सोचो कि, आ, एक स्ट्रेट पाइप है और स्ट्रेट पाइप के अंदर अगर हम फोल्डेड पाइप डाल देते हैं ना, जैसे वॉशिंग मशीन वाला पाइप होता है या एसी वाला पाइप होता है, दैट वो जो सर्कु-, सर्कुलर फोल्डेड स्ट्रक्चर होता है ना इंटेस्टाइन के अंदर, उसको कहते हैं वैल्यूली कॉनिवेंटिस। अगेन उसका मेजर फंक्शन ही क्या है, एब्जॉर्प्शन एरिया बढ़ाना और डाइजेस्टिव एरिया बढ़ाना। ये देखो, ये देखो ये पिक्चर, कैन यू सी, ये जो है ये पूरा एरिया जो है जो फोल्डेड है ना, ये जो है वैल्यूली कॉनिवेंटिस है। एक बार फिर से मैं लिख देती हूँ ताकि तुम्हें क्लियर हो जाए, वैल्व्यूली कॉनिवेंटिस ये एम्फीबियंस में प्रेजेंट होता है, ठीक है। After that we come to reptiles. Reptiles में आप देखो कि ये देखो डिओडिनम है, लॉन्ग कॉइल्ड इंटेस्टाइन है, जेजुनम पार्ट है, और ये इलियम पार्ट है, यानी कि जो स्मॉल इंटेस्टाइन है वो तीन पार्ट्स में डिफ्रेंशिएटेड है, डिओडिनम, ठीक है, जेजुनम और इलियम। जो, अ, लार्ज इंटेस्टाइन है वो कंपैरेटिवली शॉर्टर है। देखो ये जो कोलोन एरिया ये इंटेस्टाइन, लार्ज इंटेस्टाइन का, और ये किसमें ओपन हो रहा है, क्लोएका में ओपन हो रहा है, ठीक है। क्रोकोडाइल्स में हालाँकि इसमें दिखा नहीं, यहाँ पे एक सीक, सीकम भी प्रेजेंट होता है जिसको कहते हैं colic caecum, that is also present, colic caecum diagram में नहीं है पर होता है, ठीक है। After that comes bird. Bird में आप देखो कि कंपैरेटिवली बर्ड्स जो है जनरली हर्बीवोरस होती हैं, तो इसकी आप एल-, वो स्मॉल इंटेस्टाइन देखो कितने हाईली कॉइल्ड है, सेगमेंटेड दिखाई दे रही है ना, इस तरह से सेगमेंटेड दिखाई दे रही है, ठीक है। और जो है कहाँ ओपन कर रही है large intestine, it is opening into where, it is opening into cloaca, ठीक है। यहाँ पर भी इलियोकोलिक सीका प्रेजेंट होता है, यहाँ पे हालाँकि दिखाई नहीं दे रहा, कोलोन और इलियम के बीच में इलियोकोलिक सीका, ठीक है, हालाँकि ये इलियोकोलिक सीका जो है वुड पैकर और पैरट्स में एब्सेंट होता है, बाकी सब बर्ड्स में ये प्रेजेंट होता है ileocolic caeca. Now we come to mammalian intestine. ये देखो मैमेलियन, मैमल्स में जो इंटेस्टाइन सबसे ज़्यादा वेल डेवलप्ड है। अब आप देखो कि इसमें इवन देखो डिओडिनम पार्ट है स्मॉल इंटेस्टाइन का, right, then there is jejunum part, then ileum part. ठीक है, यहाँ पे आप स्मॉल इंटेस्टाइन, डिओडिनम, जेजुनम और इलियम में। नाउ लार्ज इंटेस्टाइन, अब आप देखो कि वो जो है कोलोन और रेक्टम में, कोलोन आप देखो इसका ये कितना असेंडिंग लूप है, ये ट्रा, ये ट्रा, ये इफ यू सी, इसको भी मैं हाईलाइट कर देती हूँ, ये ट्रांसवर्स कोलोन है, ठीक है, और ये डिसेंडिंग कोलोन है, कितना बड़ा है। Then if you see lower part is rectum part and it is anus, last is anus. अब आप ये देखो कि मैमेलियंस में जो स्मॉल इंटेस्टाइन है that is you know sometimes twenty to twenty eight times the length of the body, यानी कि बॉडी से ये बीस से अट्ठाईस गुना लंबी होती है। और जो if you see carnivorous animal है उनमें जो स्मॉल इंटेस्टाइन है और you can say intestine है वो five to six times the length of the body होती है। ठीक है, अब आप देखो स्मॉल इंटेस्टाइन और लार्ज इंटेस्टाइन के जंक्शन पे there is a caecum, can you see this portion. ठीक है, और ये जो सीकम है it is ending into a narrow और thick walled structure known as vermiform appendix. देखो ये दिखाई दे रहा है ना, सीकम जो है, जस्ट मिनट, ये, ये जो पोर्शन है if you see this is vermiform appendix and this is caecum. Caecum एकदम स्मॉल इंटेस्टाइन और लार्ज इंटेस्टाइन के जंक्शन पर प्रेजेंट है और वहाँ से एक आ, आ, जो प्रोट्यूबरेंस है उसको कहते हैं वर्मीफॉर्म अपेंडिक्स। ठीक है, अब जो है here rectum is opening directly into the anus and anus is opening out. अब if you see there is a pouch like structure known as cloaca, और ये क्लोएका अगर आप देखोगे साइक्लोस्टोम से लेकर इवन कुछ मैमल्स में भी प्रेजेंट होती है। हालाँकि फ्यू मैमल्स, मैमल्स को अगर तुम चाहो इंक्लूड करना चाहो या मत करो, बट ये जो यू कैन से डेफिनेटली जो ये है बर्ड्स तक तो प्रेजेंट होती है। ये क्लोएका क्या होता है एक्चुअली, ये पाउच होता है इस तरह। इस पाउच में एलिमेंट्री कैनाल भी ओपन कर रही होती है, इसमें you can say urino uri excretory system भी ओपन हो रहा था और इसमें रिप्रोडक्टिव सिस्टम भी ओपन हो रहा था, और फिर ये पाउच जो है बाहर क्लोएकल अपर्चर से ये बाहर निकलता है, ठीक है, राइट। तो जो क्लोएका जो है विल सी क्लोएका में भी एज द एनिमल प्रोग्रेसेस इसमें थोड़े बहुत चेंजेस आते हैं। सबसे पहले हम देखते हैं क्लोएका इन साइक्लोस साइक्लोस्टोम में अगर आप देखोगे तो यू विल फाइंड कि मतलब वेंट्रल साइड पर होता है, इतना क्लियरली डिमार्केटेड नहीं होता है। यहाँ पर आप क्लोएका आप ये देखो, ठीक है। उसके बाद फिशेस में आप देखो कि फिशेस में भी ये देखो यहाँ पे, यहाँ पे देखो क्लोएका दिखा रखा है। तो फिशेस में भी क्या काम करता है कि केवल एक तरह से एक सिंपल चैम्बर है जो कि रेक्टम रिसीव कर रहा है, राइट, रेक्टम रिसीव करता है लार्ज इंटेस्टाइन का पार्ट, और एक तरह से you can say urinogenital duct. यहाँ पे रिप्रोडक्टिव सिस्टम और एक्सक्रीटरी सिस्टम जो है एक तरह से सेपरेट नहीं हुए होते, तो उनकी जो कॉमन डक्ट को बोलते हैं यूरिनोजेनाइटल डक्ट। तो क्लोएका में यूरिनोजेनाइटल डक्ट भी ओपन होती है, ठीक है। दिस वाज अबाउट फिशेस, ठीक है। अब you know if you see, but कुछ फिशेस ऐसी भी होती हैं uh, जैसे कि uh, एसीपेंसर है या पॉलिप्टेरस फिश है। Then there is another fish known as chimaera, जिसको हम रैट फिश बोलते हैं। इन फिशेज में जो है रेक्टम जो है डायरेक्टली एनस में ओपन होता है, इनमें क्लोएका नहीं होता है, ठीक है। Now we come to amphibians. ये देखो एम्फीबिया में एक दिस इज क्लोएका, ये जो लास्ट वाला पोर्शन है दिस इज क्लोएका, जिसमें रेक्टम भी ओपन हो रहा है, यूरिनरी ब्लैडर भी ओपन हो रहा है, ठीक है। और ये है क्लोएकल अपर्चर से the cloaca is opening out. Now we come to if you see reptiles में आप देखो ये जो स्ट्रक्चर है क्लोएका है, it is not so simple. अगर हम इसको देखें तो क्लोएका में भी if you see there are three chambers this way. अगर इंटरनली हम देखें, ये जो पार्ट जो कि रेक्टम रिसीव करता है इसको हम बोलते हैं कॉप्रोडियम। ये सेकंड पार्ट जो यूरिनोजेनिटल रिसीव करता है इसको हम बोलते हैं यूरोडियम। और ये थर्ड पार्ट जो है जो कि बाहर की तरफ ओपन होता है थ्रू अपर्चर, इसको हम बोलते हैं प्रोक्टोडियम, ठीक है। Now this was about cloaca in reptiles. Now we come to cloaca in case of you know birds. ये देखो बर्ड्स में भी आप देखो वैसे ही डिफरेंशिएटेड है थ्री पार्ट में, coprodeum, urodeum and the third part is proctodeum. यहाँ पर प्रोक्टोडियम की रूफ पर there is a structure. Can you see this structure? I will draw this white color, this structure. This is known as uh, bursa of Fabricius.
बर्सा ऑफ फेब्रिशियस जो है, इफ़ यू सी, यहाँ पर जो है बी लिम्फोसाइट्स जो है वो मैच्योर होते हैं, यानी कि ये, ये, ये जो हमारे लिम्फोसाइट्स जो है लिम्फेटिक सिस्टम का पार्ट है, ठीक है। तो बी लिम्फोसाइट्स जो है वो बर्ड्स में बर्सा ऑफ फेब्रिशियस में फॉर्म होते हैं। सेम वे अगर आप देखोगे कि ह्यूमन इंटेस्टाइन की यू नो वॉल में भी there is a structure known as Peyer's patches. मैंने जो फर्स्ट क्लास में दिखाया था, पेयर्स पैचेस भी क्या बनाते हैं, लिम्फोसाइट्स बनाते हैं, right. Now we come to mammals, we are doing cloaca. तो यहाँ पे आप देखो क्लोएका जो है तीन पार्ट्स में डिवाइडेड है, coprodeum, urodeum and proctodeum. Now we come to mammals. अगर अब मैं आपको ये देखो मैमल्स में तो मैंने दिखाया ही नहीं, मैमल्स में दिखाया कि rectum is directly opening through anus. तो मैमल्स में तो इफ यू सी क्लोएका जो है is not so common, but few primitive mammals you can say, जैसे कि मोनोट्रीम्स हैं, एग लेइंग मैमल्स है ना मोनोट्रीमेटा में, इनमें जो है क्लोएका प्रेजेंट होता है। इवन एक लेगोमॉर्फ, लेगोमॉर्फ में रॉबर्ट, रैबिट वगैरह आते हैं, उसमें एक लेगोमॉर्फ है दैट इज पीका, उसमें भी if you see it has cloaca. Otherwise apart from monotremates and pika, lagomorph, mammals do not have cloaca. There the rectum directly open outside through anus. This is all for today. Only now glands are left, which will be taken in next class. Thank you very much.